हेलो फैमिली, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि IMPLANTATION के दिनों में आप कैसे ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि अब आपका गर्भारोपण हो स, हो गया है, आपने गर्भ कंसीव कर लिया है, आपने pregnancy कंसीव कर लिया है। देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है कि जो नए व्यूवर्स हैं उनके लिए मैं बता दूं, थोड़ा छोटा बहुत इन्फॉर्मेशन दे दूं कि IMPLANTATION किसे कहते हैं। देखिए, सबसे पहले आपका जो पीरियड के बीच के दिन होते हैं ना, उसमें आपकी कई प्रक्रियाएं होती हैं। सबसे पहले ovolution होता है, उसके बाद इम्प्लांट होता है। ovolution उसे कहते हैं जब आपके ओवरी से एक जो है रेप्चर होके और स्पर्म से मिलके फर्टिलाइज करता है। और इम्प्लांट होना उसे कहते हैं कि जब आपका वो एग जो है फर्टिलाइज होके धीरे-धीरे आपके यूट्रस में आके चिपकता है, उसी को बोला जाता है इम्प्लांट होना। और यही जो भ्रूण है, एम्ब्रॉयडरी है, इम्प्लांट हुआ है, वो धीरे-धीरे नौ मंथ तक इसी का विकास होता है और यही एक शिशु का रूप ले लेता है। और इसी को, इसी के जो भ्रूण है, इसी के ऊपर विकास शुरू हो जाती है नाइन मंथ। तो कौन से वो symptoms है, कहाँ आपको पेट में क्रैम्पिंग होती है, जिसको देख के आप ये अंदाज़ा लगा सकती हैं कि अब आप गर्भधारण कर लिया है, आपने अब pregnancy कंसीव कर ली है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इसको जानने से पहले आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपको महीने के किन दिनों में ये आपको symptoms महसूस होगा, कब ये symptoms आपको महसूस होगा, जिससे कि आपको प्रेडिकेट, आप प्रेडिकेट कर सकते हैं कि नहीं अब मुझे pregnancy कंसीव हो गया है। फ्रेंड्स, अब हम जानते हैं कि इसको कैसे हम जानेंगे कि कब ये आपको प्रेडिकेट होगा, कब इसके क्रैम्प आपको महसूस होंगे। तो उसके लिए देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है कि आपका जब ovolution का डेट होता है, आप इस चीज़ को समझिए, जब आपका ovolution का डेट होता है, अगर आपको ovolution के बारे में नहीं पता है कि ovolution की प्रक्रिया क्या होती है, ovolution कैसे होता है, तो मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियो पड़े हैं, उसको आप जाकर चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। देखिए, जब आपका ovolution की प्रक्रिया हो जाती है, पूरी हो जाती है, तो उसके छठे दिन से लेके बारहवें तेरहवें दिन तक आपको इम्प्लांट की प्रक्रिया चलती है। बट ये काफ़ी लंबा हो जाता है, है ना। लेकिन आपको लापरवाही नहीं करनी है। ovolution के बाद आपको टोटली लापरवाही नहीं करनी है। अगर आप बेबी प्लान कर रही हैं तो अपने बॉडी को इंडिकेट, प्रेडिकेट करते रहना है कि हमारी बॉडी कब क्या हमें symptoms दिखा रही है, जिससे कि आप थोड़ा भी लापरवाही इस सिचुएशन में, इस बारे में ना करें। तो अगर आप, हम बात करते हैं कि आठवें या नौवें दिन में, ovolution के आठवें या नौवें दिन में आपको ये symptoms महसूस होगा। देखिए क्या होता है कि जब ये symptoms आपको महसूस होगा तो हो सकता है कि आप ये symptoms रात में महसूस हो, आपके पेट में हल्की सी क्रैम्पिंग रात में हो, हो सकता है आप किसी काम में व्यस्त हो तब हो, हो सकता है आप कुछ भी कर रही हो तो हो सकता है कि आपको हो, तो आपको इसे नोटिस करना है।
ये जो क्रैम्पिंग होती है फ्रेंड्स, ये पीरियड के क्रैम्पिंग से बिल्कुल ही डिफरेंट होती है। इसमें जो क्रैम्पिंग होती है वो हल्की सी माइल्ड क्रैम्पिंग होती है। ये आपको नाभि के नीचे दाएं या बाएं महसूस हो सकती है, क्योंकि देखिए एक महिला में दो ओवरी होता है, दाएं ओवरी या बाएं ओवरी, तो किसी एक ही ओवरी से एक मंथ में एक एग रिलीज होता है, यानी कि दोनों ओवरी से दो एग रिलीज होगा नहीं, किसी एक से दाएं से इस मंथ होगा तो बाएं से अगला मंथ होगा। तो कहीं पे भी दाएं या बाएं आपको हल्का सा माइल्ड सा क्रैम्पिंग महसूस हो रहा है तो आप ये समझिए कि नहीं, मेरा इम्प्लांट का समय चल रहा है और मुझे लापरवाही नहीं करनी है। क्या-क्या आपको जो है इम्प्लांट के समय ऐतिहासिक के तौर पे बरतना है, मैं सारा वीडियो का लिंक आई बटन पे दे दूंगी एंड एंड स्क्रीन पे दे दूंगी, उसको जाके आप देखिए कि इम्प्लांट के समय आपको कौन-कौन सी गलतियां बिल्कुल भी नहीं करनी है।
अब जानते हैं कि जब आपका इम्प्लांट होता है तो आपको कैसा पेन होता है, कैसी क्रैम्पिंग होती है। तो इस क्रैम्पिंग को हम तीन भाग में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला तो आपको खिंचाव सा महसूस होगा पेट में, ऐसे आपका ठीक रहेगा लेकिन ऐसे कभी-कभी लगेगा ना कि खिंचाव, तनाव ऐसा लग रहा है कि पेट में कोई खिंच रहा है, कुछ चीज़ खींच रही है, कुछ चीज़ तन रही है। इसके बाद दूसरा आपको महसूस होगा, जैसे देखिए कैसे, जैसे आप कोई भी आपकी बॉडी है उसको दबा के किसी हाथ ही देखो, मैं आपको एग्जांपल के तौर पे हाथ, हाथ का देती हूँ। हाथ है ना, हाथ को किसी ऐसे दबा के थोड़ी देर रखेंगे ना तो वहाँ का ना जो ब्लड का सर्कुलेशन है हल्का हल्का हो जाएगा, तो वहाँ पे जब छोड़ेंगे ना उसको तो झिन, उसमें झिनझिनाहट सी आ, आने लगेगी, टिंगलिंग सी आने लगेगी। वैसे ही आपको क्रैम्पिंग भी झिन मतलब झंझनाहट सा महसूस कभी-कभी होने लगेगा, तो ये भी इम्प्लांट का ही symptoms होता है। तीसरा जो symptoms होता है वो होता है हल्का फुल्का माइल्ड सा आपको ऐसा लगेगा ना कि सुई चुभ रहा है, सुई चुभने जैसा पेन होगा, तो ये भी जो है पेन इम्प्लांट का ही होता है। तो ये हमने जाना तीन तरह, तीन प्रकार के आपको पेन हो सकते हैं आपकी जो इम्प्लांट की प्रक्रिया चल रही है उसमें। इसके अलावा एक और आपको पेन महसूस होगा, हल्का मरोड़ सा आपको पेन पेट में ऐंठन सा महसूस हो, हो, हो सकता है। इसके बाद ये दर्द आपको या तो नाभि के नीचे दाएं या बाएं में होगा, ये तो मैंने पहले ही बता दिया, या फिर आपको कमर के ऊपर हल्की सी पीठ में भी ये दर्द महसूस आपको हो सकता है। तो ये दर्द इसीलिए होता है कि जो आपका यूट्रस है वहाँ पे टिश्यूज़ को चिपकाया जाता है, यानी कि आपका जो फर्टिलाइज एग है उसको चिपकाया जाता है, तो वहाँ पे हल्का सा कुरेदा जाता है। तो जब कोई चीज़ आप कुरेदेंगे तो दर्द तो मामूली होगा ही ना। आप देखिए, आप मैं आपको एक प्लांट का ही बात बताती हूँ कि जब एक प्लांट है, छोटा सा पौधा है, तो जब ज़मीन से मिट्टी खोदेंगे तभी उसको नीचे गाड़ेंगे ना, तभी उसको नीचे पौधे को रोपण करेंगे ना। वैसे ही आपका जो फर्टिलाइज एग है उसको यूट्रस में चिपकाने के लिए वहाँ की टिश्यूज़ को हल्की फुल्की उसकी दीवार को खोदा जाता है, तो वहीं आपको हल्की सी क्रैम्पिंग होती है, हल्की सी माइल्ड सी ब्लीडिंग भी होती है। ये आपके पीरियड से बिल्कुल अलग होती है। तो I hope कि आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होगी कि इम्प्लांट का दर्द कैसा होता है, कहाँ होता है, कब होता है और कितने देर तक होता है। ये एक से दो या तीन चार मिनट तक हो।
तो अगर।
आपको आप जो है pregnancy प्लान कर रही हैं तो अपनी बॉडी को पीरियड के बाद प्रेडिकेट करती रहें कि हमारा बॉडी कब क्या रिएक्ट कर रहा है, ताकि आप कोई भी गलतियां ना करें। इम्प्लांट के ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, उसे भी चेकआउट करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching, bye bye, take care, धन्यवाद। पॉजिटिव।